दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरा जो आज का मुद्दा है वो ये है कि नेहरू गांधी खानदान की राजनीति का अगला वारिस कौन होगा। आप जानते हैं कि सोनिया गांधी जी उम्र दराज हो चुकी हैं और उन्होंने इस बार चुनाव भी नहीं लड़ा, वो राज्यसभा में चली गई। और जो उनके दो बच्चे हैं, rahul gandhi और priyanka gandhi, वो सक्रिय राजनीति में हैं। अभी उम्र भी उनके पास है, मतलब rahul gandhi चौवन साल से ज़्यादा के हो चुके हैं, priyanka gandhi भी बड़ी उम्र की हो गई हैं, सब फिफ्टी प्लस हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि जैसे कि परंपरा होती है, बहुत सारे परिवारों की है, बहुत सारे राजनीतिक घराने हमारे देश में हैं जिनके वारिस दर वारिस पीढ़ी दर पीढ़ी उनकी औलादें होती रही हैं, और वो उदाहरण आप कहीं से भी उठा सकते हैं। चाहे यदि आप हरियाणा की बात करें तो ताऊ देवीलाल के परिवार की पीढ़ी दर पीढ़ी राजनीति देख सकते हैं। भजन, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भजनलाल परिवार की भी पीढ़ी दर पीढ़ी आप राजनीति देख सकते हैं। एक नहीं, अब इसमें जो आप, अ, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के परिवार को भी जोड़ सकते हैं, ये पीढ़ी राजनीति में चल रही है। उत्तर प्रदेश में भी आप यादव परिवार को देख सकते हैं। इसके अलावा बिहार में भी आप लालू यादव के परिवार को देख सकते हैं। यानी बहुत सारे ऐसे घराने हैं जिनमें राजनीति पीढ़ी दर पीढ़ी चल रही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि rahul gandhi भी धीरे-धीरे सीनियर सिटीजन होने की तरफ बढ़ रहे हैं।
priyanka gandhi की भी उम्र धीरे धीरे बढ़ रही है। तो आखिर इस गांधी परिवार की राजनीति को भविष्य में कौन संभालेगा, इसका वारिस कौन होगा? जैसे मैं सोच रहा हूं, शायद कभी आपके दिल में भी ऐसी बात आई हो, आपके मन में भी ये सवाल हो कि भाई rahul gandhi शादी नहीं कर रहे हैं तो इनकी पीढ़ी दर पीढ़ी राजनीति कैसे चलेगी। और कई सारे बुद्धिजीवी ऐसा सोचते हैं। लेकिन अभी सोशल मीडिया पर एक वीडियो प्रसारित हुआ है, उसमें दावा किया गया है कि जो गांधी परिवार का जो अगला वारिस होगा वो रेहान गांधी वाड्रा होगा, priyanka gandhi का बेटा। चौंक गए ना? मैं भी चौंका हूं। पता चला है कि rahul gandhi ने उनको राजनीति के गुर सिखाने शुरू कर दिए। अब वो उस तरीके की राजनीति नहीं कर रहे जो उन्हें भजनलाल के परिवार में उनका बेटा होए, जिस तरीके से उनको टिकट दे दिया, या हुड्डा जी ने अपने बेटे को टिकट दे दिया, या लालू यादव ने अपने बेटों को बेटियों को टिकट दे दिया, उस तरीके की राजनीति या उस तरीके का वारिस वो उसको नहीं बनाना चाहते। वो उस तरीके का वारिस बनाना चाहते हैं कि जिस तरीके की वो आजकल राजनीति कर रहे हैं, आम आदमी के दिल में जगह बना रहे हैं। वो congress को बेशक सत्ता में न ला पाए हों 2024 के चुनावों में, लेकिन 2024 के चुनावों में उन्होंने अब उनके राजनीतिक स्टाइल ने, उनकी भारत यात्राओं ने इतना बड़ा कद बढ़ा दिया है कि वो भाजपा के लिए अब समस्या बनते जा रहे हैं राजनीतिक तौर पर। कई लोग मानते हैं कि मोदी जी के लिए सबसे बड़ी समस्या यदि कोई आज है तो वो rahul gandhi है। जीतना हारना एक अलग बात है, लेकिन जिस मुस्तैदी से, जिस दबंगई से rahul gandhi मोदी जी की राजनीति का सामना कर रहे हैं, भाजपा की राजनीति का सामना कर रहे हैं और उन्हें अपनी पिच पर खिलाना उन्होंने सीख लिया है। उसी तरीके से बताया जा रहा है कि rahul gandhi गांधी परिवार से अपनी बहन के बेटे रेहान को राजनीतिक वारिस के तौर पर तैयार करने लगे हैं। रेहान वाड्रा 21 साल का हो चुका है और वो congress के मंचों पर दिखाई देने लगा है। वायनाड में priyanka gandhi के मंचों पर दिखाई देने लगा है, rahul gandhi के मंचों पर दिखाई देने लगा है। तो इस सब का मतलब क्या है? गांधी परिवार को बहुत करीब से जानने वाले वरिष्ठ पत्रकार प्रदीप चौहान का तो यहां तक दावा है कि वो न केवल गांधी परिवार का अगला वारिस हो सकता है, बल्कि 2029 का चुनाव भी लड़ सकता है। प्रदीप चौहान वरिष्ठ पत्रकार हैं, उन्होंने कई बार rahul gandhi के साथ भी बैठकें की हैं, मीटिंग की है, मिले हैं। उनकी राजनीतिक कैरियर के बारे में और गांधी परिवार के बारे में वो नज़दीकी जानकारियां रखते हैं। वो तो यहां तक दावा कर रहे हैं कि 2029 के लोकसभा चुनावों में rahul gandhi रेहान वाड्रा को लोकसभा का टिकट दे सकते हैं। आप सोचेंगे कि भाई उसको कहां से चुनाव लड़ाएंगे, तो इस मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि रेहान को अमेठी से लड़ाया जा सकता है।
अमेठी नहीं तो वायनाड से भी उनको अगला दो हज़ार उनतीस में उम्मीदवार बनाया जा सकता है। कहने का तात्पर्य यह है कि गांधी परिवार तीन, ये तीन सीटें अमेठी, रायबरेली और वायनाड की गांधी परिवार के लिए पक्का करना चाहता है। और इसके जो रेहान को गांधी परिवार का अगला वारिस बनाने की जो बात कही जा रही है, तो rahul gandhi उसको अपने साथ ले जा रहे हैं। अभी उनकी एक वीडियो भी दिखाई दी जिसमें rahul gandhi के साथ वो एक मकान में, एक बिल्डिंग में पेंट करना सीख रहे हैं, जहां मजदूर दीवार में, छत में पड़ी हुई दरारों को, उखड़े हुए पेंट को भर रहे हैं, उसकी रिपेयर कर रहे हैं, पेंट कर रहे हैं। तो दोनों मामा भांजे एक साथ वहां दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा वो कैसे कुम्हारों के यहाँ उन्होंने दिया बनाया या कहाँ कहाँ गए, तो वो सा, वो सारी बातें वो रेहान को समझा रहे हैं। वो बताते हैं कि आम आदमी की जिंदगी कैसी है, उनकी जिंदगी कितनी कठिन है, उनकी क्या समस्याएं हैं। वो किसानों के साथ खेतों में जाके कभी धान रोपने लगते हैं, कभी मिस्त्रियों के पास जाकर मोटरसाइकिल की रिपेयर या उनकी समस्याएं जानने लगते हैं, कभी किसी ट्रक में बैठकर ड्राइवरों की ट्रक में बैठ जाते हैं और ड्राइवरों की समस्याएं सुनते हैं, किसी होटल पे चले जाते हैं, किसी कुम्हार के यहाँ दिए कैसे बनाए जाते हैं। उन बनाना वो नहीं है, मुद्दा ये है कि उनकी क्या-क्या तकलीफें हैं, वो उनको कितना श्रम मिलता है, उनको कितनी कठिन परिश्रम के बाद उसकी कितना मेहनताना मिलता है। वो उसी तरीके से किसी मोची के यहाँ चले जाते हैं, वहाँ जूती गांठने लगते हैं, किसी होटल में चले जाते हैं, किसी हलवाई के यहाँ चले जाते हैं, या कहीं से जा रहे हैं रास्ते में उतरे किसी आम छोटे से हेयर ड्रेसर नाई की दुकान पर चले जाते हैं और वहां पर वो दाढ़ी बनवाने लगते हैं। तो ये वाली जो राजनीति है भाजपा पर और भाजपा नेताओं पर भारी पड़ती दिखाई दे रही है।
और इसका सामना करने के लिए भाजपा नेतृत्व को कई तरीके के पापड़ बेलना पड़ रहे हैं। तो दोस्तों, कहने के लिए तो बहुत सारी बातें हैं और भी, लेकिन इतना तय है जो हमने आपको बताया है कि गांधी खानदान में एक नया वारिस rahul gandhi ने तैयार करना शुरू कर दिया है और उसको वो अपने नज़रिए की राजनीति सिखाकर पापड़ बेल रहे हैं। जिस तरीके से वो खाक छान रहे हैं पूरे भारत की, आम आदमी के पास जिस तरीके से जा रहे हैं, मुद्दों पर आधारित, आम आदमियों की समस्याओं पर आधारित राजनीति से वो अपने भांजे रेहान को रूबरू कराकर जमीन से जुड़ी राजनीति करने के लिए तैयार कर रहे हैं। तो दोस्तों, देखना यह है कि क्या रेहान 2029 का लोकसभा चुनाव लड़ेगा या जिस तरीके के नेता rahul gandhi उसको बनाना चाहते हैं तो उसके पैमाने पर वो खरा उतर भी पाएगा। क्या वो वैसा नेता बन पाएगा? क्या वो आम आदमी की राजनीति कर पाएगा? वो मैं बात इसलिए कह रहा हूं कि रेहान वाड्रा को ये सब काम करने की जरूरत नहीं है कि वो कुम्हार के यहाँ जाके दिए बनाने सीखे या, अ, मकान में सफ़ेदी या पेंट कैसे किया जाता है ये करना सीखे। उसको पैसे की कमी नहीं है, साधन संपन्न माँ बाप का बेटा है, लेकिन rahul gandhi उसे गांधी के रास्ते पर चलाकर आम आदमी की समस्याओं से रूबरू कराकर भारत के आम आदमी की जिंदगी से जोड़कर उसको नेता बनाना चाहते हैं। देखते रहिए Desh Rojana, आप भी देखें क्या rahul gandhi के सपनों पर रेहान वाड्रा खरा उतरेगा और क्या वो गांधी खानदान की राजनीतिक विरासत को संभाल पाएगा। ये तो भविष्य के गर्भ में छिपा है, लेकिन एक राजनीति का अंकुर गांधी परिवार में नया अंकुर फूटा जरूर है। उम्मीद तो यही है।
कि मामा अपने भांजे को एक सफल राजनेता बनाकर ही दम लेगा। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर किसी नए मुद्दे पर नए एपिसोड में। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।